अब अब नोगों के सामने कुछ जी जी रखनी जाएं आज के चासा तरफे जम पूरे अचायरी के बारे में कोई ग्यान नहीं सिर्व एट्स का नाम जिना था है एट्स और एट्स का मज़िए ग्यान था इसके बारे में कि एट्स जीसे हो जाता है तो इसकी बुक्ती हो जाता है कां साथ पहले मेरे पकी की अचानक कभिया खराफ ले इधार उज़र कई प्राइबेट डॉक्तरों को दिखाया किसी डॉक्तर ने उन्हें टीविट आजोस्ट किया इलाज चला लेकिन पुदी रिलाइस नहीं बिला कि और प्राइबेट डॉक्तर प्राइबेट प्राइबेट रहे लेकिन इसका सभी ट्रेग्मेंट करी नहीं था अगर्पराइबेट कि वाले कुक्तर रॉक्तर में थी अजयक्तर लेकिन इस नहीं यह आ देया कि यह तहुत्सक्रों सदॉट करें यह जित्वार बिला बिलों किसी डॉक्तर बिल्फा मपनद्वां कि यजित यह सचरिद जान्च प्राइबे और जब मुझे पता चला तो काफी देर मुझती है, मैं खुछ भी नहीं करता है उनके लिए, अगर इसके बारे मुझे पहले पता चल गया वादा तो साथ उसाया थी, आज मेरे होस्टन मेरे साथ होती है, उनके जाने के बाद, हर में परिवास उस्टनाल में सारे लोगों का रविया बदल गया, जो लग इतने करिक्षट उलक्तन जूर चले गया, मुझे लगा कि जैसे मेरे जीवन का अंध हो गया है, मेरे पैट के नीचे जमीन नहीं है, मेरा और मेरे बच्चे का क्या होगा, लगता था पूरा अंधेरा ही अंधेरा, कुछ भी इस जीवन में सेस नहीं बचा है, अब क्या आजाओंगी, क्या होगा, मेरे हस्बेंट चले गया, मेरे मन में में हमेशा यहीं क्या पना रहता था, फि मुझे कुछ हो जाएगा, तो भी बच्चे का क्या होगा, और जब मेरे हजबंट इस्पार हो गया तो पी मेरे पारेंस में मेरे काफी सपोर्ट किया और जो भी ब्हावनात्मा सपोर्ट होना चाहिए वह मेरे पारेंस ने किया वो लोगों ने मेरा treatment करवाया मैं यही बनारस की local रहने वाली हूँ लेकि मुझे पता नहीं था कि यहाँ भियाच्चू में A.R.T. सेंटर है किसी दरा पता करके भियाच्चू A.R.T. सेंटर गई वहाँ पे मेरा treatment हुआ और उस समय मेरा cd4 काभी अच्छा था जिसे मेरी दवा नहीं चली और मुझे चाट साव से पता है अपने बारे में और यस तक मेरी दवा नहीं चली क्योंकि मेरा cd4 कांट अभी 760.9 है क्योंकि मैं अवमेग सकारात्मक सोच के साथ सकारात्मा जीवन जी रही हूँ और मुझे ये सोच सकारात्मा और ये जो मेरे अंदर कैप सिटी जो मेरी बिल्ड हुई ये देन है बनारस पॉच्टिव नेट्वर की जब मैं से मैं वहां जोड़ी जो मेरे अंदर डर था कि मेरी मौत हो जाएगी पर बच्चे का क्या होगा कि पहुत तरह की समस्या हैं हमेशा मन में बुरे बुरे ख्याल आते थे कि क्या होगा क्या होगा कब तक मैं जीओंगी लेकिन जब से मैं बनारस पॉच्टिव नेटर से जुड़ी तो मेरे अंदर से डर खत्म हो गया आज मैं उसी संस्ता से जूड़ करके अपने जैसे बह करती हैं कि अपने जीवन जी सकें इस्टिग्मा तब सुरू होता है इस्टिग्मा सुरू कहां से होता है कोई भी परिगार जो गास खास के अचाइब एक्स के बारे में आज भी अर्वन वह या रूला ले रिया लेकिन बहुत सारे लोग इससे एकदम अन्नोन हैं आज भी अर्वन एरियों भी जाते हैं तो इसी किसी को राता है चाहिजी है जो टीवी एड वगरा पड़ते हैं लेकिं रूलर एरिया में तो बिलकुल नहीं है एड्स का भी हमें गाउं में हम लोग गाउं भूम के पचार पसार करने गए थे तो वहां पे एड्स का किसी ने नाम तो आठात नहीं सुझा है तो इस स्थिग्मा जो अगाउं कुर परिवार होते हैं उनको नहीं पता हता है जब जाते हैं डॉक्टर्स के हाँ जब डॉक्तर या परा pills क्लाइं तो परिवार और दर जाते हैं कि जब यह डॉक्टर होतें हिंके साथ ऐसा कर ईसा तो और जैसा कि आप लोगों ने नाटक में देखा कि किस तरह से इसो एक्स्प्लेंट किया गया इनाटक के माध्या लिए, किस तरह से एक महिला हो या फिर पूरुस कोई भी हो और खास कि जो और फन वीडो होती हैं, उनके साथ बहुत सारी बहुत तरह की स्टिग्मा डिसमेशन उनके साथ किया जाता है, परिवास समाज हर जवासुदुदुदुदुदुदुदुदुद झाल